हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इंडिया में एक बीमारी है जो बहुत तेज़ी से फैली है और एकदम कोरोना की तरह, उसका नाम है eye flu. तो इस वीडियो में हम जानेंगे पूरे डिटेल में इस eye flu बीमारी के बारे में। उसके अलावा जानेंगे कि इसके लक्षण क्या है, इससे बचने के लिए उपाय क्या है, या कौन सा इसका ट्रीटमेंट दिया जाता है। तो पूरी जानकारी देने वाला हूँ इस eye flu बीमारी के बारे में। आप वीडियो को लास्ट तक देखें। दोस्तों, अगर बात करें eye flu बीमारी, तो यह एक आँख की बीमारी है जिसको Conjuctivitis भी बोलते हैं, पिंक आई भी बोलते हैं, आँख का आना भी बोलते हैं और eye flu भी बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि जो आपकी आँख है एकदम लाल हो जाएगी, बहुत ज़्यादा जलन और चुभन महसूस होगा आँखों में। उसके अलावा जब आप सो के उठोगे तो चिपचिपापन रहेगा, चिपका हुआ आपकी आँख रहेगी, जिसकी वजह से आपको धुंधलापन दिखाई देगा। तो ये सब प्रॉब्लम होगी। और अगर आप इस आ, इस आई से, जिन लोगों को eye flu हुआ है, किसी और इंसान को आप एक मिनट से भी कम अगर उसको देख लिए या वो आपको देख लिया तो उसको भी हो जाएगा। बहुत तेज स्प्रेड होता है। तो ये बहुत ही गंभीर बीमारी है। अगर आप इसको सही टाइम पे रहते हुए इलाज नहीं कराएंगे तो आपकी आंख भी खराब हो सकती है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे इसके ट्रीटमेंट के बारे में। तो सबसे पहले बात करें अगर इसके ट्रीटमेंट के बारे में, तो इसमें जो लगता है आपको लगेगा एंटीबायोटिक। जो दो आई ड्रॉप हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं, आप उन दोनों में से कोई भी ले सकते हो। एक है Ciplox D, ciprofloxacin plus dextromethorphan, एक एंटीबायोटिक है और एक स्टेरॉइड है। ये जो ड्रॉप है सिप्लॉक्स, ये आपको करीब करीब ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में मिल जाएगा। ये आपको दिन में तीन से चार बार दो दो बूंद करके डालना है। अगर आपके आँख में दर्द ज़्यादा हो रहा है तो आप कोई पेन किलर ले सकते हैं, जैसे जीरोडोल पी स्पेशली, ये आप पे ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। अब उसके अलावा दूसरा जो एंटीबायोटिक है या एंटीबायोटिक ड्रॉप है वो आप ले सकते हैं मोसी डी। मोसी डी में मॉक्सीफ्लॉक्सासिन है और डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन है, एक एंटीबायोटिक है और एक स्टेरॉइड है। ये भी सिप्लॉक्स ड्रॉप की तरह ही है। ये आपको करीब करीब पैंतीस चालीस रुपये तक पड़ेगा और इसको भी आपको सेम दो दो बूंद करके तीन से चार बार आपकी आंखों में डालना है। और अगर आपकी आंखों में ज़्यादा दर्द है तो आप कोई पेन किलर ले सकते हैं, स्पेशली जीरोडोल पी। तो इस तरह से आपका इसका सेवन करना है। अब देखो, उपाय की बात करें तो उपाय इसका ये है, आप घरेलू उपाय बोल सकते हैं कि आप अपने आँखों में ठंडा सिकाई करें, किसी ठंडे चीज़ से सिकाइया करें अपने आँखों में, तो आपको आराम मिलेगा। और जो दूसरा है कि किसी दूसरे को ना हो पाए तो आप अपने आँखों में हमेशा गॉगल्स लगाएं ताकि दूसरे को दूसरे में फैल ना सके, क्योंकि ये बहुत तेज़ी से फैलता है, पूरे फैमिली को हो जाएगा। स्पेशली बच्चों को ज़्यादा हो रहा है और महिलाओं को हो रहा है।
पुरुषों को बहुत कम हो रहा है बट महिलाओं और बच्चों को बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो ये दो तीन चीज़ से आपको स्प्रेड ना हो सके तो इससे आप अपने घर पे रह के भी कर सकते हैं, ज़्यादा बाहर भी ना निकले। अभी इसका जो है, आप अगर इसका सेवन ड्रॉप का और टैबलेट का करेंगे तो बहुत जल्दी ये ठीक भी हो जा रहा है, इतना वो नहीं है। लेकिन अगर आप इसका सेवन नहीं कर रहे हैं तो ये आगे चल के प्रॉब्लम कर सकता है। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी eye flu के बारे में। I hope मैं आपको समझा पाया हूँ। आज के वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अगले वीडियो में।